आपदा प्रबंधन की अवधारणा जम्मू और कश्मीर का क्शेत्र प्राकृतिक आपदाओं से अंजान नहीं है। पिछले कुछ सालों में इसने कई आपदाओं देखी हैं। अपनी विशिष्ट भौगौलिक परिस्थती, पहाड़ी इलाकों, बदलते मौसम की स्थती, अविकसत अर्थ विवस्थाओं के कारण इसके क्शेत्रों को बहुत नुकसान हुआ है। भूकंप, बाड, आग, सूखा, हिमस्खलन और भूस्खलन जैसे खत्रे अकसर आपदाओं में बदल जाते हैं। जिससे लोगों के जान माल के साथ साथ सार्वजनिक और निजी संपत्ती का नुखसान भी होता है। प्राकरतिक आपदाओं से सुरक्षा के उपाए, निम्न सुरक्षा उपाएं का पालन करने से आपात स्थती के दोरान खतरे को रोकने और अपने परिवार को सुरक्षत रखने में मदद मिल सकती है। सूचित रहना निकासी और सुरक्षा साधन के बारे में जानकारी के लिए स्थानिय अधिकारियों से संपर्क करें निकासी की योजना बनाएं प्राकृतिक आपदा के दौरान बाहर जाने की योजना तयार करें कि आप कहां जाएंगे किस स्मार्ग से और कैसे पहुचेंगे आपात कालीन किट हमेशा साथ रखें फ्लैश लाइट, बैटरी, प्रात्मिक चिकित सा आपूर्ती और आवश्यक पहचान, जानकारी के साथ स्टॉक किट अनावश्यक जोखिन से बचें निर्देश दिये बिना अपने घर से बाहर ना निकलें अपने घर में सबसे सुरक्षत जगह पर जाएं बाढ के दौरान किसी उची मन्जिल पर जाएं भूकंप, भूस खलन और बाढ के प्रकोप के दौरान अपने परिवार और घर को सुरक्षत रखने के लिए इन घरेलू सुरक्षा युक्तियों का पालन करें कीमती सामान को एक जल से बचाव की जाने वाली तिजोरी में रखें महत्वपून दस्तावेजों को ऑनलाइन जमा करवाएं या सुरक्षित वाटरप्रूफ बैग में रखें निकासी योजना तयार करें आपात काली नौर प्राथमिक जकित्सा के लिए दवाई वा अन्य सामगरी आपूरती अधिरिक्त बैटरी और फ्लाश लाइट का इंतजाम करें अगर आप किसी इमारत में फज गए हैं तो सबसे उची मनसिल पर जाएं प्राक्रतिक आपदा के दौरान मलबे का प्रबंधन प्राक्रतिक आपदा के बाद मलबे के प्रबंधन की योजना बनाना जरूरी है भूसखलन, भूकंप, बाड, जंगल की आग और सर्दियों के तूफान आदी प्राक्रतिक आपदा से पहले हम तैयारी कर सकते हैं इन आपदाओं से बचने में सामुदाइक योजनाय मुख्य रूप से सहायता करती हैं इसकी जानकारी निम्न रूप में शामिल है मलबे प्रबंधन योजना के लिए आवश्यक संसाधनों को मुहया करवाना विभिन्न प्राक्रतिक आपदा में मलबे के प्रबंधन के लिए नियम कानून की जानकारी होना और उसके हिसाब से योजना बनाना प्राक्रतिक कापदाओं की योजना बनाने में परामर्श लेना आवश्यक है आपात कालीन किट के जरूरी सामान बैटरी से चलने वाली टॉर्च, अतिरिक्त बैटरी, बैटरी चलित रेडियों, प्रात्मिक चिकित सा किट और आवश्यक दवाई, आपात काली इन भोजन और पानी, मुम्बत्ती और माचिस एक जर्रोधक डिपे में रखना, चाकू, क्लोरीन की गोलियां ताकि पानी को सा किया जा सके, आपके आवश्यक दस्तावेज, नकत, आधार कार्ड और राशन कार्ड, मोटी रस्यां और डोरियां, जूते, आपदा प्रबंधन के लिए आम जनता को जागरुप करना चाहिए तथा निम्नलिकित बातों पर ध्यान देना चाहिए, रेडियों और टीवी प सारे उपकरण बंद कर दें, जरूरी सामान को साथ ले जाएं, जल प्रदूशन के स्रोत जैसे कीटनाशक, दवाई, इत्यादी को संभाल कर रखें, गैस और बिजली को बंद रखें, पंचायतों को आपदा प्रबंधन के लिए निम्नकामू की तयारी करनी चाहिए, प्र जभावित परिवारों के रहने के लिए उचित जगह का इंतजाम, मवेशियों के लिए चारी की व्यवस्था करना, लाशों वा मरे हुए जानवरों का समय पर नियमानुसार दहसंसकार करें, बीमारियों को फैलने से रोकने के लिए टीका करन का इंतजाम करना चाहिए, ज प्रबंधन क्या होता है और कैसे पंचायतें उसमें मदद कर सकती हैं, आप लोग अपना ध्यान रखें तथा सुरक्षित रहें